हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज की जो क्लास है हमारे शेड्यूल के अकॉर्डिंग आज Geography है और Geography में भी छठा चैप्टर है और छठा चैप्टर का ये क्लास टू है, ये Part-2 होने वाला है। इससे पहले पार्ट एक हो चुका है। अगर आप लोगों में से किन्हीं किन्हीं बच्चों ने नहीं देखा है तो वो जाकर के जरूर देखिएगा। मैंने उसमें फ्लो चार्ट के माध्यम से समझाने की कोशिश की है और ये भी क्लास जो रहने वाला है फ्लो चार्ट के ऊपर ही रहने वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा फ्लो चार्ट आपको और पिक्चर के माध्यम से समझने में ज़्यादा मजा आता है, इसलिए मैंने फ्लो चार्ट रखने की ज़्यादा कोशिश की है। ये सेशन 2024 के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और किन के लिए इंपॉर्टेंट है, जिनका सब्जेक्ट Geography है, हिंदी मीडियम के बच्चे और वो किसी भी स्टेट बोर्ड के। इसलिए मैं अपने हर थंबनेल में स्टेट बोर्ड एग्जाम डालता हूं, मतलब कि किसी स्टेट का स्पेसिफिक एग्जाम के बारे में नहीं बता रहा हूं, क्योंकि ये जो SYLLABUS है ये NCERT बेस्ड है और NCERT को जो फॉलो करती है लगभग लगभग सारी स्टेट गवर्नमेंट फॉलो करती है। इसीलिए लगभग सभी स्टेट गवर्नमेंट के लिए, बच्चों के लिए ये सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर करते हैं, जब आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर मेरा देखते हैं, तब आपको पता चल जाता होगा कि ये झारखंड में पूछा गया, ये राजस्थान में पूछा गया, ये उत्तराखंड में पूछा गया, ये बिहार में पूछा गया। इसलिए मैं कहता हूं कि सारे स्टेट के बच्चों के लिए सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप लोग शेयर नहीं करते हैं। मैंने आप लोगों से अपना एक प्रॉमिस पूरा किया है। मैंने TELEGRAM ग्रुप पे, TELEGRAM ग्रुप पे जो चैप्टर सेवन पॉलिटिकल science का था, समकालीन विश्व में सुरक्षा, उस चैप्टर का नाम है। इससे रिलेटेड जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर के लिए मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि ये क्वेश्चन आंसर मैं आपको दे दूंगा, वो मैं TELEGRAM ग्रुप पे प्रोवाइड कर चुका हूं। अगर आप लोगों में से किन्हीं बच्चों को नहीं मिला है तो जाकर के जरूर वहां से डाउनलोड कीजिए और उसका प्रॉपर नोट्स बनाइए। और साथ ही साथ मैंने लास्ट क्वेश्चन के लिए आप लोगों के लिए लास्ट क्वेश्चन से संबंधित कुछ इंस्ट्रक्शन दिया है कि अगर वो क्वेश्चन आए तो आपको अटेंड करना है या नहीं करना है, ये सारे इंस्ट्रक्शन उसमें होंगे। अगर आप लोगों ने नहीं देखा, देखा है तो जाइए आप वहां पे डाउनलोड करिए, उसको देखिए, नोट्स बनाइए और साथ ही साथ TELEGRAM ग्रुप में जुड़ जाइए। हमारा TELEGRAM ग्रुप 26 लोगों का परिवार है और देखा कितना गया है, सड़सठ लोगों ने देखा है, सड़सठ बच्चों ने देखा है, 67। मतलब कि आप लोग आते हैं वहां देख लेते हैं, मटेरियल डाउनलोड कर लेते हैं, लेकिन आप TELEGRAM ग्रुप में नहीं जोड़ते, ना ही आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, ना ही शेयर करते हैं, ना ही कमेंट करते हैं। बताइए कैसे काम चलेगा, मुझे कैसे मोटिवेशन मिलेगा, जबकि मैं पहले ही बता चुका हूं यहाँ पर जो कंटेंट दिया जा रहा है यह कहीं ना कहीं पेड बैच का कंटेंट है, ये आपको फ्री में नहीं मिलेगा इतना डिटेल में। और साथ ही साथ अगर डिटेल में मिला भी तो उसके बाद जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर, उसके बाद जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर जो सिस्टमैटिक तरीके से चल रहा है, यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर और दीर्घोत्तरीय और लघुत्तरीय जो प्रश्नोत्तर जो चल रहा है चैप्टर क्वेश्चन आंसर, ये कहाँ प्रोवाइड किया जा रहा है। इसीलिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, साथ ही साथ शेयर करना चाहिए और कमेंट भी करिए कि सेशन आपको कैसा लगे। यही मेरा मोटिवेशन है, मैं आपसे और इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहता हूँ, ठीक है। और ये सड़सठ लोग कौन से हैं, जो एक्स्ट्रा जो लोग हैं, ट्वेंटी फोर्टी वन जो लोग हैं अभी तक की मैं बात कर रहा हूँ, ये फोर्टी वन लोग एक्स्ट्रा कौन है जो डाउनलोड करके ले तो गए, देख तो गए, लेकिन वो चैनल से नहीं जुड़े हैं। तो कृपया आप लोग जुड़िए चैनल से, आपको लाभ मिलेगा, ठीक है। और जो शेड्यूल की बात करें, हम डेली अपनी क्लास में बात करते हैं, आठ बजे शाम में जो क्लास होती है, एक दिन पॉलिटी और एक दिन Geography हो रही है, और आज जो है वेंसडे है, इसके हिसाब से आज Geography होगी। साथ ही साथ अगर आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो करना चाहे तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में INSTAGRAM का लिंक आपको मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। अपने अध्याय को शुरू करते हैं कि प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने प्रीवियस चैप्टर में, मतलब प्रीवियस इससे पहले का जो एक क्लास हुआ है Geography से रिलेटेड, इसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा और आपको पता होना चाहिए चैप्टर सिक्स तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप चल रहा है। इससे पहले चैप्टर पांच कंप्लीट हो चुका है और साथ ही साथ क्वेश्चन आंसर से क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट हो चुका है उसका। हम लोगों ने देखा तृतीय क्रियाकलाप क्या होता है, तृतीय क्रियाकलाप का वर्गीकरण जो किया गया है यह किस आधार पे किया गया है, व्यापार एवं वाणिज्य के आधार पे, परिवहन के आधार पे, संचार के आधार पे और सेवाओं के आधार पे। तो हम लोग पहला जो वर्गीकरण है व्यापार के आधार पे, ये अपने पहले क्लास में देख चुके हैं और आज की क्लास में हम लोग परिवहन के आधार पे, संचार के आधार पे और सेवाओं के आधार पर जो तृतीय क्रियाकलापों का वर्गीकरण किया गया है, इससे रिलेटेड हम लोग बात करने वाले हैं और वही बात यहाँ पे लिखी गई है, ठीक है। इन टुडे क्लास सिर्फ इस तीन के बारे में डिस्कस करेंगे और आगे की क्लास में हम बताएंगे अभी लास्ट में कि आगे की क्लास में क्या क्या डिस्कस करेंगे हम लोग। आपको पता होगा ये मैंने आपको दिया था और अगर आपको छोटे छोटे फॉन्ट में नहीं दिख रहा होगा, आपके पास बुक है तो बुक में मिल जाएगा, नहीं तो सिर्फ इस सेशन के लिए थोड़ा सा आप अपना जो वीडियो क्वालिटी है ये इंप्रूव कर लीजिएगा। व्यापार एवं वाणिज्य के आधार पे कंप्लीट हो चुका है और आज जो होने वाला है परिवहन के आधार पे, दूसरा परिवहन के आधार पे, संचार के आधार पे और सेवाओं के आधार पर जो तृतीय क्रियाकलाप को वर्गीकृत किया गया है, उसको बांटा गया है, इससे रिलेटेड हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो हमारा जो अगला जो टॉपिक होगा परिवहन के आधार पे, ठीक है। क्या टॉपिक है हमारा? परिवहन। शायद कुछ नहीं दिख रहा होगा, अभी जस्ट मैं हाइड करता हूं खुद को। दूसरा हमारा है परिवहन। परिवहन क्या है? एक तरह की सुविधा या व्यवस्था है जिसमें व्यक्तियों को, वस्तुओं को, संपत्तियों को, सामानों को, जो भौतिक चीजें हैं, यानी कि ये ये सब जो है ये भौतिक चीजें हैं, इनके भौतिक रूपों का ट्रांसपोर्टेशन किया जाता है, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह लाया जाता है, अपनी सुविधा के अनुसार, अपने काम के अनुसार लाया और ले जाया जाता है। इस परिवहन को मापा कैसे जाता है? तो परिवहन को मापते हैं किलोमीटर दूरी में, लागत दूरी में और समय दूरी में, यानी कि तीन प्रकार से मापा जाता है। यहाँ लिखा क्या है? समय दूरी लिखा हुआ है। किलोमीटर दूरी क्या होता है? मान लीजिए कोई डिस्टेंस है, मान लीजिए ये ए क्षेत्र है, यह बी क्षेत्र है, बिंदु ए बिंदु बी है, इसका जो डिस्टेंस है यह 500 किलोमीटर है। तो 500 किलोमीटर की जो यात्रा तय की जाती है इसी को किलोमीटर दूरी में मापा जाता है। उसके बाद लागत दूरी क्या होती है, इस 500 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना पैसा हमें आया। हम कहीं ट्रैवल करते हैं, कहीं जाते हैं, हम 100 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर कहीं जाते हैं, अगर अपनी पर्सनल कार से भी गए तो उसमें तो पेट्रोल लगेगा ना, नहीं तो अगर परिवहन के जो साधन उपलब्ध है हमारे पास, ऑटो रिक्शा है, ई रिक्शा है, छोटे डिस्टेंस के लिए मैं बात कर रहा हूँ, बसें हैं, ट्रेन है, हवाई जहाज, यहाँ तो कुछ ना कुछ पैसा देना पड़ता है, हमें टिकट लेना पड़ता है, तो इसमें हमें कुछ ना कुछ लागत आता है। तो जिस डिस्टेंस को, जिस दूरी को कवर करने में, यानी कि 500 किलोमीटर की दूरी की यात्रा करने में जो लागत हमें आता है उसी को लागत दूरी कहा जाता है। उसके बाद समय दूरी क्या है, जो ये 500 किलोमीटर है, इस 500 किलोमीटर की दूरी की को यात्रा करने में जितना समय हमारा लगता है, मान लीजिए 5 घंटा लगा, 4 घंटा लगा, 6 घंटा लगा या 10 घंटा लगा, जितना घंटा भी लगा उसको हम समय दूरी में मापते हैं, उस या उसको हम समय दूरी कहते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये भी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अभी थोड़ा सा हम बात करेंगे जो ये परिवहन के संसाधन है, जैसे हो गया, इसके अंतर्गत क्या आएगा, बस आएगा, बस आ जाएगा, रोड पे चलने वाले जितने भी संसाधन हो सकते हैं, बस हो गया, ट्रक हो गया, auto rickshaw, e rickshaw, car, scooter, गाड़ियां, जो भी आप सोच सकते हैं वो सब के सब सड़क परिवहन के संसाधन हो जाएंगे। उसके बाद जल परिवहन, बड़े बड़े स्टीमर चलते, बड़े बड़े पानी का जहाज होता है जिसपे इस तरह का कंटेनर लादा जाता है और इस कंटेनर में क्या होता है, सामान होता है। इसके अलावा आदमी को भी लाने और ले जाने के लिए जहाजें होती है। इसके बाद वायुयान होते हैं, यहाँ पे भी कुछ कुछ सामानों को लाया और ला, ले जाया जाता है जो तत्कालीन उपयोग के होते हैं, क्योंकि परिवहन का जो ये सा, ये साधन है ये सस्ता तो पड़ता है लेकिन यह समय ज्यादा ले लेता है, उसके मुकाबले यह समय बहुत कम लेता है। उसके बाद ट्रेनों से भी पैसेंजर ट्रेन होते हैं, एक्सप्रेस होती है जो लोगों को ले आती है, ले जाती है अपने गंतव्य स्थान से जहां तक उनको जाना होता है। उसके बाद सामानों के लिए भी ट्रेन का मतलब जो मालगाड़ियां होती है उसका प्रयोग किया जाता है। तो ये सब परिवहन के कुछ संसाधन है। अब हम लोग बात करेंगे परिवहन को प्रभावित करने वाले जो कारक होते हैं, ये कौन से कारक होते हैं। टू the point बात करेंगे, इधर उधर की बातें बिल्कुल नहीं करेंगे, जैसा कि आपको पता है इस सेशन में जिस तरह से चला आ रहा है। परिवहन को प्रभावित करने वाले दो कारक होते हैं। पहला कारक तो है, पहला कारक है मांग और दूसरा कारक है मार्ग, यानी कि मां से ही दोनों शुरू होता है, ठीक है। मांग और मार्ग, मार्ग यानी कि मार्ग हो गया रास्ता मांग हो गई जो जरूरत है, जो जरूरत है उसके हिसाब से मांग, ठीक है, डिमांड होती है, इंग्लिश में डिमांड कहते हैं, और मार्ग को रास्ता ये वे कहा जाता है, ठीक। जो ये मांग है, परिवहन की मांग जो डिपेंड करेगी यह जनसंख्या पर डिपेंड करेगी। मान लीजिए मान लीजिए ये शहर ए है, ये शहर ए है और इसकी जो जनसंख्या है एक हजार है, ठीक है, एक हजार कुछ कुल लोग रहते हैं। तो यहाँ पर जो परिवहन का मांग होगा और जो एक दूसरा शहर है, और जो एक दूसरा शहर है, ये शहर बी है, यहाँ पे दस हजार लोग रहते हैं या एक लाख लोग रहते हैं, इसका जो डिमांड होगा, यहाँ पर जो परिवहन का डिमांड होगा, यहाँ पर क्या होगा, मेट्रो भी होगा, मे भी हो सकता है हवाई जहाज होगा, मे भी हो सकता है जो परिवहन के संसाधन है पानी वाले, ये भी हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो एक हजार पॉपुलेशन वाला जगह है, जो एक हजार जनसंख्या वाला जो जगह है, जो क्षेत्र है, क्या वहाँ पे ट्रेन की सुविधा दी जा सकती है? क्या वहाँ पे पानी के जहाजों की सुविधा दी जा सकती है? क्या वहाँ पे वायुयान की सुविधा दी जा सकती है? ऐसा नहीं दिया जा सकता, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो वो खुद जो कंपनियां होंगी या सरकार होगा घाटे में चलाएगा, क्योंकि यहाँ पे उस संसाधन का उपयोग करने वाले लोग कम रहते हैं जबकि यहाँ पे ज्यादा हो रहते हैं। इसलिए जो परिवहन को प्रभावित करते हैं, पहला जो है मांग जो है डिमांड परिवहन को प्रभावित करता है, यानी कि जितनी ज्यादा जनसंख्या होगी परिवहन की जो डिमांड है उतनी ज्यादा होगी, और जितनी ज्यादा कम जनसंख्या होगी परिवहन की डिमांड उतनी ही ज्यादा कम हो जाएगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये जो मांग है ये आपको समझ में आ गया होगा। और दूसरा जो है मार्ग, यानी कि रास्ता। परिवहन हमेशा एक निश्चित रास्ते पे चलता है, जैसे बस है, बस सड़क मार्ग से जाएगी। जैसे जहाज है, जहाज है, जहाज भी दो प्रकार, कौन से, एक तो पानी वाले जहाज जिनको स्टीमर कहा जाता है, और एक हवाई जहाज जिनको एरोप्लेन कहा जाता है, ठीक है, स्टीमर, एरोप्लेन, स्टीमर हो गया, एरोप्लेन हो गया। तो स्टीमर जो पानी वाले जहाज के लिए ये पानी में चलेगा, एरोप्लेन है ये वायु में चलेगा। जो रेलगाड़ी होती है यह पटरियों पर दौड़ती है, यानी कि एक सुनिश्चित मार्गों पर जो परिवहन है यह चलता है, और इसको बहुत सारी चीजें जो है ये प्रभावित करती है। ये परिवहन सुनिश्चित मार्गों पर क्यों चलते हैं? क्योंकि सामानों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जाना होता है, लोगों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जाना या लाना होता है, और वही सामानों के भी संदर्भ में होता है, उत्पादों के भी संदर्भ में होता है। इसको जो प्रभावित करने वाले कारक होते हैं, यानी कि किन चीजों पे ये डिपेंड करता है, तो बस सड़क मार्ग से चलेगा तो सड़क मार्ग से भी किस तरह का सड़क है, पुल है, पहाड़ है, इस पे भी डिपेंड करेगा। जहाज के लिए भी स्टीमर हो जाता है, ये भी डिपेंड करता है परिस्थिति पे, पर्यावरण पे, समुद्र की गहराई पे, उसके बाद किस तरह का मौसम है समुद्र में, इस पे, एरोप्लेन के भी बारे में, जो जो आकाश है कितना साफ है, बारिश का मौसम तो नहीं है, बिजलियां तो नहीं कड़क रही है, या बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिस पे डिपेंड करता है। उसी प्रकार से रेलगाड़ी भी है, रेलगाड़ी के लिए जो जो भी नियम वगैरह है, किस कहाँ पे ट्रैक बिछा गया है, कहाँ पे रेलगाड़ी जाएगी, कहाँ पे नहीं जाएगी, मेनली रेलगाड़ी ट्रैक पर ही चलती है, तो रेलगाड़ी के लिए भी ये सारी चीजें जो हैं अपने अपने हिसाब से जो परिवहन के संसाधन है वो अपने अपने हिसाब से इसका उपयोग करते हैं, या अपने अपने हिसाब से जो चीजें हैं इन परिवहन के साधनों पर इफेक्ट डालती है, प्रभाव डालती है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये सारी बातें, ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर आपको लिखने के लिए कहा जाए पांच नंबर में तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लिख सकते हैं। वैसे मैं जब आपको क्वेश्चन आंसर करवाऊंगा तब जरूर आप लोगों को पता चल जाएगा। मैं फिर से कहता हूं कि जो TELEGRAM ग्रुप है, जो TELEGRAM ग्रुप है वहां पे देखने वालों की संख्या जो अभी तक का मेरा मेरे पास आंकड़ा है इकसठ है, लेकिन TELEGRAM ग्रुप में सदस्य कितने हैं, फोर्टी ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स है, सिक्सटी सेवन है, माफ कीजिएगा। और ये इकतालीस एक्स्ट्रा लोग हैं, ये कौन से लोग हैं जिन्होंने देख लिया है लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, जिन्होंने देख तो लिया है लेकिन लाइक नहीं किया है सेशन को, जिन्होंने थैंक यू तक नहीं बोला है। हाँ बताइए, इतनी ज्यादा मेहनत करके करें और आप लोगों से एक थैंक यू की उम्मीद ना करें। मेरा यही तो मेहताना है ना, मेहनताना है। अभी तो मैं कोई पैसे चार्ज नहीं कर रहा आप लोगों के लिए, फ्री ऑफ कॉस्ट रख रहा हूँ सारा कुछ। इसलिए आप लोगों की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप लोग मेरे सेशन को देखिए, साथ ही साथ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी कीजिए। सिर्फ ये चार चीजें आपको करनी है। यही मेरा मेहनताना है और यही मेरी एनर्जी है, यही मेरी ऊर्जा है, जिस वजह से मैं आप लोगों को ये सारा कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ। तीसरा पॉइंट है, तीसरा टॉपिक जो है संचार। तीसरा टॉपिक क्या है? संचार। पहला हो गया वाणिज्य, ठीक है, यहां देखिए पहला हो गया व्यापार एवं वाणिज्य, दूसरा परिवहन, तीसरा संचार, और जो चौथा है, चौथा हो जाएगा सेवाएं। लेकिन हम लोग अभी तीसरा बात करेंगे संचार। संचार का मतलब क्या होता है? संदेशों को, सूचनाओं को, ठीक है, विचारों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाना, यानी कि उनका आदान प्रदान करना। क्या करना? उनका आदान प्रदान करना। परिवहन का जब से विकास हुआ उसके बाद से हो गई ये जो संचार की सेवाएं हैं, इसको बहुत ही सहूलियत मिल गई, बहुत ही आसान हो गया। एक शब्द आता है इसमें संचार पथ, इसके बारे में भी बात करते हैं। मैं खुद को हाइड कर चुका हूं क्योंकि अगर मैंने अनहाइड किया खुद को तो आपको कुछ शब्द जो है यह नहीं दिखेगा। संचार पथ जो होता है, पहले के समय में संचार यानी कि जो संदेश थे, जो विचार थे, जो सूचनाएं थी, यह कैसे पहुंचाया जा सकता जाता था हाथों के माध्यम से। लोग पैदल जाते थे और एक जगह का जो सूचनाएं हैं दूसरे जगह पहुंचाया जा सकता जाता था। उसके बाद पशुओं के द्वारा, पक्षियों के द्वारा कबूतर का बहुत ज्यादा यूज हुआ, नावों के द्वारा जल मार्ग से, फिर सड़कों को सड़कों के द्वारा, रेलों के द्वारा, वायुयान के द्वारा जो संचार थे यह परिवहित होते थे, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह लाया और उनको ले जाया जाता था। और इसी वजह से परिवहन का जो ये सब रूप है इसको सम्मिलित रूप से संचार पथ कहा जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि सभी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। जब से क्या हुआ कि मोबाइल, दूरभाष, रेडियो और उपग्रह का विकास हुआ, इसने संचार को परिवहन मुक्त कर दिया, यानी कि अब परिवहन की जरूरत नहीं, आपको किसी से कोई बात कहनी है आप फोन करके कह सकते हैं। दूरभाष होता है जो टेलीफोन होता था, जो चोंगा वाला फोन होता था उसको बोलते हैं। रेडियो कहीं ले जाने की जरूरत है, अगर न्यूज़ सुनना है आपके पास रेडियो है, आप स्टेशन खोलिए, मतलब रेडियो ऑन कीजिए, आपको न्यूज़ चालू हो जाएगा। गाने सुनना है गाने सुन सकते हैं। उपग्रह का भी विकास हुआ जिससे जो संचार है ये परिवहन मुक्त हो गए। उपग्रह के बारे में आपको बताऊंगा कि एक है एलन मस्क का नाम आपने सुना होगा, एलन मस्क अभी दुनिया के सबसे अमीर आदमी है, टेस्ला की कार इन्हीं की है। इन्होंने एक उपग्रह से संबंधित एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था जिसके तहत इन्होंने क्या किया कि जो अंतरिक्ष है उसमें इन्होंने सैटेलाइट को लॉन्च किया। कि इन्होंने एलोन मस्क ने सैटेलाइट को लॉन्च किया और उस सैटेलाइट के माध्यम से इंटरनेट प्रोवाइड करवा रहे हैं। सैटेलाइट मतलब उपग्रह, उपग्रह के माध्यम से इंटरनेट प्रोवाइड करवा रहे हैं, यानी कि एक छोटी सी मशीन होगी, आप अपने पॉकेट में लेकर के घूम सकते हैं। आपको जहां भी इंटरनेट चाहिए, चाहे पहाड़ों पे, दुर्गम इलाकों में, गांवों में, घने जंगलों में, आप इस डिवाइस को ऑन कर दीजिए और इस डिवाइस का को कनेक्ट करिए अपने मोबाइल से, आपके मोबाइल पे इंटरनेट आ जाएगा। तो ये स्टार लिंक किसकी उपज है? एलन मस्क की उपज है, जो इंटर दुनिया को इंटरनेट से जोड़ना चाह रहे हैं। तो यह भी, इसके लिए भी अब परिवहन की जरूरत नहीं है, आप अपने पॉकेट में ले जाइए, आप इंटरनेट का यूज कीजिए। लेकिन क्या है कि पूरे विश्व में अभी भी जो डाक का नाम सुनते होंगे, डाक, ठीक है, यह बहुत ज्यादा चलता है, अभी भी बहुत ज्यादा प्रचलन में है डाकघर के द्वारा। जैसे मान लीजिए आपका पैन कार्ड बनता है वो डाक से आएगा, आपका आधार कार्ड बनता है वो डाक से आएगा, आप बैंक में अकाउंट खुलवाते हैं, आपका जो चेकबुक आता है, आपका जो एटीएम कार्ड आता है ये डाक से आता है, पासपोर्ट ये डाक से आता है, डाक से बहुत सारी चीजें आती हैं, ठीक है। अभी रक्षाबंधन का सीजन आ रहा है, तो जो भाई अपनी बहनों से दूर हैं या जो बहनें अपनी भाइयों से दूर हैं, वो उनके लिए राखियां भेजते हैं, तोहफे भेजते हैं। इसके इसके लिए भी डाकघर का उपयोग किया जाता है, चाहे वो सरकारी हो या प्राइवेट हो। इसीलिए ये अभी डाक के महत्व को कम नहीं किया जा सकता या कम नहीं आंका जा सकता। संचार के जो महत्वपूर्ण स्रोत हैं।
इस पर समाचार पत्रों की पहुंच में परिवहन की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। समाचार पत्र जो हमारे आपके घर में सुबह सुबह समाचार पत्र पहुंच जाता है, न्यूज़पेपर लेते होंगे, कोई आप कोई सा न्यूज़पेपर लेते होंगे, इसमें बहुत सारे व्यक्ति हैं जो अलग अलग प्रकार के न्यूज़पेपर लेते हैं। यह पहुंच कैसे आसान हुई? परिवहन के द्वारा। किसके द्वारा? परिवहन के द्वारा। न्यूज़पेपर मान लीजिए कहीं पे न्यूज़पेपर छपाई होती है, फिर वहां से ट्रकों में उसको लादा जाता है, फिर जहां जहां जाने होते हैं अलग अलग दिशाओं में इसको ले जाया जाता है, ठीक। उसके बाद फिर एक जगह होता है उस शहर में, वहां पे बहुत सारे हॉकर होते हैं, यानी कि जो समाचार पत्रों को वितरित करते हैं, इस जगह पे जाते हैं, समाचार पत्रों को उठाते हैं और घर घर जाकर के देते हैं। यह कैसे पॉसिबल हो गया? यह परिवहन के माध्यम से ही पॉसिबल हुआ है। तो परिवहन का इतना ज्यादा महत्व है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सारी बातें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। थोड़ा सा पिक्चर के माध्यम से भी समझने की कोशिश है। परिवहन के जो साधन है, परिवहन जो है, ठीक है, आप देख सकते हैं लैपटॉप के द्वारा, मैसेज के द्वारा, टेलीग्राम के द्वारा, टेलीफोन के द्वारा, बहुत सारी चीजें हैं। एसएमएस हो गया, कॉल हो गया, ये भी परिवहन का एक आ, मतलब संचार का एक साधन ही है। संचार हम लोग पढ़ रहे हैं, संचार का एक साधन है। उसके बाद लैपटॉप है, कबूतर का मैंने जिक्र किया था, डाकिया का मैंने जिक्र किया, बहुत सारी चीजें हैं। ये दूरभाष के साधन है जो अभी जस्ट बात होगा। परिवहन का जो बदलता स्वरूप है, रेडियो, टेलीविजन, समाचार पत्र पत्रिकाएं, इंटरनेट, उपग्रह, ये सब क्या है? परिवहन के बदलते स्वरूप है, जिसके बारे में हम लोग अब बात करने वाले हैं। परिवहन का जो बदलता स्वरूप है, फिर से मुझे हाइड करना पड़ेगा खुद को, ठीक है। परिवहन का जो बदलता स्वरूप है, रेडियो और दूरदर्शन। शुरू में परिवहन, माफ कीजिएगा, संचार का बदलता स्वरूप, सूचनाओं, संचार का अर्थ है सूचनाओं का एक से दूसरे जगह तक लाना और ले जाना, या सूचनाओं का, संदेशों का आदान प्रदान। तो संचार का जो बदलता स्वरूप है, पहले क्या था, लोग ऐसे ही चिट्ठी के द्वारा, पत्र के द्वारा कर दिया करते, ए, एक सूचना को दूसरे स्थान तक पहुंचाते थे, कबूतरों के द्वारा पहुंचाते थे, बसों के द्वारा पहुंचाया जाता था, डाकिया काम करता था। लेकिन धीरे धीरे रेडियो और दूरदर्शन का आविष्कार हुआ, इनकी जगह रेडियो और दूरदर्शन ने ले लिया, ठीक है। रेडियो पे हम गाने सुनते हैं, न्यूज़ सुनते हैं, दूरदर्शन पे हम मनोरंजन संबंधी अपनी चीजें सुनते हैं, समाचार सुनते हैं। इन्हें जनसंचार का माध्यम कहा जाता है या इन्हें जनसंचार के माध्यम के रूप में जाना जाता है, यानी कि जन तक, लोगों तक ये सूचनाओं को आसानी से पहुंचा देते हैं। और रेडियो लगभग सबके पास है, और रेडियो का प्रचलन जो हालांकि अभी खत्म हो गया है, लेकिन दूरदर्शन कहने का अर्थ ये नहीं कि पुरानी टीवी है, नहीं, दूरदर्शन एक चैनल भी है हमारे यहाँ, ठीक है। और ये दूरदर्शन चैनल जो नई नई टीवी आ रही है इस पे भी प्रसारित होता है, और इस पे समाचार हम सुन सकते हैं, अपने मनोरंजन संबंधी जो भी चीजें हैं, गाने हो गया या नॉलेज से संबंधित चीजें हम उस पर देख सकते हैं, सुन सकते हैं। और ये जनसंचार के एक बहुत ही अच्छे माध्यम है लोगों तक। जो सरकार है, या जो लोगों तक कंपनियां हैं, जैसे प्रचार वगैरह होता है, लोगों तक अपनी बातों को पहुंचाने का बहुत अच्छा साधन होता है। उसके बाद समाचार और पत्र पत्रिकाएं, यह संचार का बहुत अच्छा माध्यम है। समाचार पत्र पत्रिकाएं, जो पत्रिकाएं होती हैं, मैगजीन इंग्लिश में बोलते हैं इनको, ये साप्ताहिक होती हैं, मंथली निकलती हैं, सिक्स मंथ में निकलता है, तीन मंथ में निकलता है, साल भर में एक निकलता है। लेकिन समाचार पत्र क्या है, डेली बेसिस पे पढ़े जाते हैं। इनसे हमें बहुत सारी सूचनाएं मिलती हैं और ये सूचनाएं सिर्फ हमें नहीं बल्कि जन जन तक, लोगों तक आसानी से पहुंच जाती है। और इसका उपयोग, जो समाचार पत्र पत्रिकाएं, इसका उपयोग बहुत ज्यादा होता है, भले हम या आप नहीं करते हैं लेकिन बहुत ज्यादा होता है। और इसी कारण इन्हें लोकतंत्र का चतुर्थ स्तंभ कहा जाता है, क्योंकि जो सूचनाएं हैं यह जन जन तक पहुंचती है और आसानी से इन माध्यमों से पहुंचाई जाती है। उसके बाद बदलते स्वरूप में उपग्रह संचार और इंटरनेट हुआ, ठीक ना। इसने क्या किया कि संचार की यह अत्याधुनिक सुविधाएं हैं, अत्याधुनिक सुविधाएं या अत्याधुनिक सेवाएं हैं जो बिल्कुल लेटेस्ट हैं, उसको अत्याधुनिक बोलते हैं। इसके कारण क्या हुआ, इंटरनेट की वजह से संपूर्ण विश्व एक गांव की तरह हो गया है। यानी कि अगर दुनिया के किसी भी कोने में कोई भी घटना होती है वो कुछ सेकंडों, कुछ मिनटों में हमारे आपके पास आ जाता है। किसके माध्यम से? उपग्रह संचार के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से। और इसी कारण से, इसी कारण से विश्व गांव या ग्लोबल विलेज की जो नवीन संकल्पना है, नई संकल्पना है, इसका जन्म हुआ है कि विश्व एक गांव की तरह बना दिया गया है विश्व को, कि कोई भी घटना कहीं भी होती है किसी भी कोने में, वो तुरंत हमारे और आपके पास चला आता है। कुछ पिक के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। रेडियो, ठीक है, टेलीविजन, पुरानी टेलीविजन, उपग्रह संचार हो गया, पत्र पत्रिकाएं, ये जो न्यूज़पेपर होता है समाचार पत्र, और ये पत्रिकाएं मैगजीन जो होती हैं, ये सब संचार के बदलते स्वरूप हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये सारी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर समझ में आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ कमेंट भी करना है आपको कि सर समझ में आ रहा है। तीसरा हो गया संचार। अब चौथा हम लोग पढ़ते हैं सेवाएं। और मैंने ये जो शब्द है ना, ये जो टर्म है, काफी मैंने आ, आसान रखने की कोशिश की आप लोगों के लिए, अगर ताकि आप लोग पढ़े खुद से भी तो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चौथा है सेवाएं। चौथा क्या है हमारी सेवाएं। सेवाएं क्या होता है कि जो मानव के तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप है, ठीक है, तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप, यह अमूर्त सेवाओं से संबंधित है। और अमूर्त सेवाएं क्या होती है, जहां पे वस्तुओं का बहुत भौतिक रूप से उत्पादन नहीं होता। जैसे भौतिक रूप कहने का अर्थ है चश्मा वस्तुओं का उत्पादन है, चश्मा ये जो भौतिक रूप में है, ये जो पेन देख रहे होंगे ये भौतिक रूप में है, मोबाइल भौतिक रूप में है, लेकिन सेवाएं भौतिक रूप में नहीं होती। जैसे माली सेवा करता है, डॉक्टर सेवा करता है, शिक्षक सेवा करता है, उसके बाद वैज्ञानिक है, वकील है, धोबी है, मोची है, ये सब के सब अमूर्त सेवाओं के अंतर्गत आएंगे, ये मूर्त सेवाओं के अंतर्गत नहीं आएंगे, क्योंकि ये सब किसी उत्पाद का, किसी वस्तु का उत्पादन नहीं कर रहे हैं। ये लोग ये लोग अपनी सेवा दे रहे हैं, इसलिए इनको अमूर्त सेवाओं के अंतर्गत रखा गया है। जो सेवाएं हैं विभिन्न स्तरों पर ली जा सकती हैं या दी जा सकती हैं। जैसे कुछ सेवाएं होती हैं केवल व्यक्तिगत होती है, जैसे डॉक्टर की सेवाएं, ये क्या है, व्यक्तिगत है। कोई बीमार पड़ता है तो व्यक्तिगत रूप से डॉक्टर के पास जाता है। कुछ सेवाएं केवल उद्योगों को दी जाती हैं या उद्योगों से ली जाती है। जैसे बड़े बड़े मैनेजर होते हैं, उद्योग को आ, उद्योग को क्या करने के लिए, मैनेज करने के लिए वो अपनी सेवाएं उद्योगों को देते हैं। और कुछ सेवाएं व्यक्तियों और उद्योगों दोनों को दी जाती हैं या दोनों से ली जाती हैं, डिपेंड करता है कंडीशन पे कि आप क्या चाह रहे हैं। प्रत्येक सेवाएं जो हैं, चाहे वो ली जा रही हो या जो दी जा रही हो, इनका एक मूल्य होता है और इन सब का जो मूल्य है यह अलग अलग होता है। भुगतान उनके मूल्य के अनुसार किया जाता है। जैसे अगर बात करें, जैसे बात करें जो सेवाओं का मूल्य है यह दो आधार पे तय किया जा सकता है। पहले शारीरिक श्रम के आधार पे और दूसरा मानसिक श्रम के आधार पे। शारीरिक श्रम कौन करता है समझिए, जो मजदूर होता है, जो धोबी होता है, जो नाई होता है, ठीक है, जो माली होता है, जो आ, जो गार्ड होता है, घर की रक्षा करता है, जो कुक होता है, जो मेड होती हैं, ये सब शारीरिक श्रम के आधार पे इनका मूल्य तय होता है, ठीक है। गृहपाल यानी कि जो घर की रक्षा करता है, गार्ड, खान सामा जो खाना बनाते हैं, ये सब के सब शारीरिक श्रम करते हैं और इसलिए इनका भुगतान जो है कम किया जाता है, इनका वेतन कम होता है। ये सब के सब असंगठित क्षेत्र में आते हैं। असंगठित क्षेत्र उन क्षेत्रों को कहते हैं जो संगठित नहीं हो, एक साथ नहीं हो, यानी कि इनका जो काम है यह सरकार के द्वारा रेगुलेट नहीं किया जाता है, सरकार का कोई रूल लागू नहीं होता। ये जहां काम करते हैं वहां के जो इनके जो इनको काम पे रखते हैं, जैसे माली हो गया, किसी को काम पे रखता, मजदूर है, है मजदूर को कोई काम पे रखेगा तो वह व्यक्ति उनको भुगतान करेगा, कम भी हो सकता है ज्यादा भी हो सकता है, ठीक है। इसलिए यह असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। यह जो है ये सब लोग माली, धोबी, नाई, मोची, ये सभी लोग काम की तलाश में एक जगह से दूसरे जगह प्रवास करते हैं, ठीक है, प्रवास करते हैं और इसी वजह से भी इनको असंगठित वर्ग या असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत रखा जाता है। अगर असंगठित क्षेत्र का एक उदाहरण दे तो मुंबई का डब्बा वाला एक पिक के माध्यम से आप देख सकते हैं, मुंबई में करीब करीब दो लाख लोगों को इन डब्बों के माध्यम से खाना खिलाया जाता है। यह बहुत बड़ा क्षेत्र होता है, ऐसा नहीं कि बहुत छोटा क्षेत्र है, बहुत बड़ा क्षेत्र है। लेकिन अगर मैं बात करूं वहीं के विश्व के जो भी विकसित देश है वहां पे वहां पे जो है हमारे यहाँ क्या है, जो माली है, धोबी है, नाई है, इन सबको कम भुगतान किया जाता है, लेकिन जो विकसित देश है इन सबको बहुत ज्यादा भुगतान किया जाता है। अगर मैं ड्राइवर की बात करूं, ठीक है, अगर मैं गाड़ी के कैब ड्राइवर की बात करूं, अगर मैं ड्राइवर की बात करूं, जो, जो अमेरिका है और जो यूरोपियन कंट्री है, यहाँ पे ड्राइवर साल के एक करोड़ रुपए तक कमाते हैं। जी हाँ, साल के एक करोड़ रुपए तक कमाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ड्राइवर और जो होते हैं वो कितने कमाते हैं, मुश्किल से आठ दस हजार महीना मिलता है और साल के एक लाख रुपए वो मुश्किल से कमा पाते हैं। समझिए कितना ज्यादा फर्क है, ठीक है, कितना ज्यादा फर्क है। और लाइफ स्टाइल भी वहाँ बहुत ज्यादा अच्छा होता है। वहीं अगर बात करें मानसिक श्रम के आधार पे, तो मानसिक श्रम के आधार पे जो सेवाओं का मूल्य होता है ये ज्यादा होता है। जैसे टीचर, अगर टीचर आपको पढ़ाता है तो वो मानसिक वर्क करता है, डॉक्टर मानसिक वर्क करता है, वकील मानसिक वर्क करता है, जो संगीतकार है ये मानसिक वर्ग करता है और इसलिए इनको अधिक भुगतान किया जाता है। यह संगठित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि सारी बातें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। उसके बाद हम लोग बात करेंगे तृतीयक क्रियाओं में कौन से लोग संलग्न है, कौन से लोग लगे हुए हैं तृतीयक क्रियाओं को करने के लिए। जाहिर सी बात है ये सेवा सेक्टर, सेवा क्षेत्र से संबंधित है, जिसमें अमूर्त सेवाओं का व्यावसायिक उत्पादन होता है। स्पेलिंग देख लीजिएगा, व्यावसायिक उत्पादन होता है। जो विकसित देश हैं इसके लगभग पचहत्तर प्रतिशत लोग सेवा क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, यानी कि वहां पे प्राथमिक क्रियाओं और द्वितीय क्रियाओं में कम लोग सम्मिलित है। ज्यादा लोग किसमें सम्मिलित है? सेवा सेक्टर में, सेवा क्षेत्र में, यानी कि तृतीय क्रियाओं में, चतुर्थ क्रियाओं में और पंचम क्रियाओं में। वहीं जो विकासशील देश है इसमें लगभग दस प्रतिशत से भी कम लोग सेवा क्षेत्र में जुड़े हुए हैं, ठीक है। और इसीलिए विकासशील देशों को ये जरूरी, ये इंश्योर करना होगा, ये सुनिश्चित करना होगा कि ज्यादा से ज्यादा लोग सेवा क्षेत्र की तरफ आए ताकि उनका जो आर्थिक विकास है ये अच्छे तरीके से हो सके। हालांकि अगर बात करें इस क्षेत्र में विकासशील देशों में रोजगार की प्रवृत्ति बढ़ रही है और इसका जो रीजन है वहाँ का आर्थिक विकास। जैसे भारत में भी सेवा क्षेत्र में जो लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, लोगों का संलग्न है, ये धीरे धीरे बढ़ रहा है, लोग जागरूक हो रहे हैं और प्राथमिक और द्वितीय क्रियाओं से आगे आकर के वह तृतीय क्रियाओं यानी कि सेवा क्षेत्र से जुड़ रहे हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये भी समझ में आ गई होगी कि तृतीय क्षेत्र में जो कौन से लोग संलग्न है। आज की क्लास यहीं पर रहने देते हैं। अगली क्लास में हम लोग पढ़ेंगे पर्यटन और चिकित्सा पर्यटन, उसके बाद चतुर्थ क्रियाकलाप और पंचम क्रियाकलाप। तो सेशन कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ हमारे सेशन को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू.